आपने ये सीखा कि हृदय के आकुंचन और शिथिलन की सहायता से धमनियों में रक्त को निरंतर प्रवाहित रखा जाता है। संकुचन के कारण धमनियों की भित्ति पर रक्त का दाब पड़ता है, उसे रक्तदाब कहते हैं। शरीर के सभी भागों में रक्त पहुँचने हेतु उचित रक्तदाब आवश्यक होता है। हृदय के आकुंचन के समय उत्पन्न दाब जो कि ज्यादा होता है, उसी को प्रकुंचन दाब, सिस्टोलिक दाब कहते हैं और शिथिलन के समय उत्पन्न होने वाले दाब को अनुशिथिलन दाब, डायस्टोलिक दाब कहते हैं। स्वस्थ व्यक्ति का रक्तदाब 120 80 से लेकर एक सौ उनतालीस नवासी मिमी पारे के स्तंभ के दाब के बराबर होता है। क्या आपने कभी किसी डॉक्टर को रोगी का रक्तदाब चेक करते हुए देखा है? रक्तदाब मापने के लिए स्फिग्मोमैनोमीटर नामक यंत्र का उपयोग करते हैं। कभी-कभी यदि व्यक्ति मोटा हो या फिर किसी तनाव में हो या टेंशन में हो तो रक्तदाब बढ़ सकता है। याद रखिएगा, यदि अगर रक्तदाब निरंतर 140 नवासी मिमी के स्तंभ से ज्यादा रहता है तो इस अवस्था को उच्च रक्तदाब, हाइपरटेंशन कहते हैं। उच्च रक्तदाब बुखार, सर्दी, मलेरिया इन जैसे रोगों से अलग है। उच्च रक्तदाब ये मनुष्य के शरीर के साधारण रक्तदाब की अपेक्षा अधिक वाला दाब है। जिस व्यक्ति में उच्च रक्तदाब हो उसकी धमनियों में अनावश्यक तनाव निर्माण होता है और उनकी भित्ति टूटने का या बर्बाद होने का खतरा रहता है। इसके कारण किसी विशिष्ट अवयव तक रक्त पहुँचने पर परिणाम होता है। उच्च रक्तदाब का अच्छी तरह से इलाज होना चाहिए, अन्यथा वो खतरनाक साबित हो सकता है। इसीलिए उच्च रक्तदाब को अनदेखा नहीं करना चाहिए और इससे पीड़ित होने पर डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। सारांश, हृदय के आकुंचन के समय उत्पन्न दाब जो कि ज्यादा होता है उसी को प्रकुंचन दाब, सिस्टोलिक दाब कहते हैं और शिथिलन के समय उत्पन्न होने वाले दाब को अनुशिथिलन दाब, डायस्टोलिक दाब कहते हैं। रक्तदाब मापने के लिए स्फिग्मोमैनोमीटर नामक यंत्र का उपयोग करते हैं। यदि अगर रक्तदाब निरंतर 140 नवासी मिमी के स्तंभ से ज्यादा रहता है तो इस अवस्था को उच्च रक्तदाब, हाइपरटेंशन कहते हैं। उच्च रक्तदाब को अनदेखा नहीं करना चाहिए और इससे पीड़ित होने पर डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। मैं तुम्हारे लिए एक कृति बताता हूं। घर के सभी बड़े लोगों का रक्तदाब चेक कीजिए।
रक्तदाब को दर्ज कीजिए। यदि तुम्हें पता चले कि किसी का रक्तदाब बहुत बढ़ गया है तो उसे अस्पताल ले जाइए।